अंकिता लोखंडे ने हार ही में इंटर्व्यूस में बहुत सारी बाते अपने दिल से कहीं क्या अंकिता परिशान हो चुकी है उन्हें इस बात का बुरा लगता है कि बार बार जो है उन्हें जज किया जाता है और इनी सारी चीजों से परिशान होकर अब अंकिता एक ब्रेक लेना चाती है और इस बात का इशारा जो है यहाँ पर उन्होंने किया है एक इंटरव्यू में और यहाँ पर उनसे जब पूछा गया तो उन्होंने कहा कि देखो मैं बहुत ठक चुकी हूँ मुझे बार-बार जच किया जाता है मैं अब मैं चाहती हूँ कि मुझे चोड़ दो और अब जो है मुझे सच में लगता है कि मैं एक लंबा ब्रेक ले लो घर के अंदर फाइट्स जो है वो प्लान करके गई थी नवित के साथ जो मीडिया में बहुत जादा जो उनका वाइरल हुआ वीडिय और प्लीज अब मुझे चोड़ दो किसी और के पीछे मतला मेरे पीछे पड़ गए सब ऐसा लगता है और जल्दी ऐसा हो सकता है कि अब मैं दिखू ही नहीं तो यहां ये बात कहती हूँ ही नजर आई है अंकिता तो कहीं ये बात जो है वो इस बात की और इशारा करती है क कि क्या वाकई मैं अंकिता लोखंडे अब इंडस्ट्री से ब्रेक लेने वाली है और क्या वो जो लॉंग ब्रेक की बात कर रही है वो काफी वाइरल हो रहा है लेकिन यहां पर उनका यह कहना है कि मैं एक लॉंग ब्रेक लूँगी मतलब मैं ठक चुकी हूँ सब को बात है यह उनके फैंस को परिशान कर रही है उनको यह लग रहा है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि अब अंकिता नजर ही ना आए ना सीरियल या फिल्मों में हाला कि मुझे ऐसा नहीं लगता मुझे लगता है यह थोड़ी चीज़े जो है जो फिलाल अभी घर के बाहर आने की बा लूगी तो थोड़े टाइम के बाद लूगी और मेरा विक्की के साथ जब मैंने इंटर्व्यू किया था तब विक्की नहीं यह भी कहा था कि वो शायद फैमली प्लानिंग के बारे में भी सोच रहे है तो हो सकता है इसी के लिए अंकिता कह रही हो कि वो एक लॉंग ब्र कि राय लिकर जरूर बताएं